नमस्ते, आप सभी का स्वागत है shaktipayalgoda के चैनल पे। आज हम बात करेंगे एक और divine message के ऊपर। तो दोस्तों, ये एक divine message, अ, मुझे, अ, चर्च में मिला था, सेंट पायस टेंथ, अ, जो चर्च है हमारे यहाँ। तो मैं क्रिसमस में वहाँ गई थी, अ, एक दो, दो तीन साल पहले की बात है ये। और, अ, मुझे अभी भी याद है जब मैं वहाँ गई थी मुझे ये divine message मिला था और ये बहुत ही पावरफुल मैसेज है, इसलिए मैं आप सभी के साथ इसे शेयर करना चाहती हूँ। तो जब मैं प्रे कर रही थी तो मुझे, अ, ये मैसेज आया कि when you are with the divine no devil can touch you. तो ये बहुत ही पावरफुल मैसेज है और मैं चाहती हूँ आप इस मैसेज को अपने जहन में, अ, उतारे, इसका मनन करें, इसका चिंतन करें, meditate on this divine message and you'll see it will bring a huge transformation in you, in your consciousness. तो ये बहुत ही डीप मीनिंग वाला है। जब हम बोलते हैं when you are with the divine no devil can touch you, so सब लोग बात करते हैं कि हमको बुरी नजर लग गई, हमारे पे ब्लैक मैजिक हो रहा है, हमारे आजू बाजू टॉक्सिक लोग हैं, बहुत सारी नेगेटिविटी हो रही है, तो हम अपने आप को कैसे बचाएँ। तो बहुत सारे, अ, वेज होते हैं, बहुत सारे लोग बहुत कुछ करते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जब आप मेंटली और इमोशनली बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, जब आप डिविनिटी के साथ जुड़े हैं, जब आपका फोकस, आपका फेथ भगवान पे है या फिर पॉजिटिव एनर्जी पे, जिसका कोई भी नाम ले लो आप, है ना, नाम कोई भी हो, आस्था किसी भी वे में क्यों ना हो, लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ जुड़े, आप Divine एनर्जी के साथ कनेक्टेड है। तो जब आप क्या जुड़ाव डिविनिटी के साथ है, जब आप मेंटली और इमोशनली पॉजिटिव एनर्जी के साथ कनेक्टेड है, तो कोई भी चीज आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकती, कोई भी चीज आपको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती, कोई भी चीज आपको हार्म नहीं कर सकती। इसलिए हमेशा अपना जो कनेक्शन है, अपना जो फोकस है, अपना जो फेथ है और अपना जो भी आप करते हैं लाइफ में, चाहे कोई भी मेडिटेशन हो, कोई भी प्रैक्टिस हो, याद रखें आपको हमेशा अपने Divine से कनेक्टेड रहना है, अपनी डिविनिटी के साथ, यूनिवर्स की डिविनिटी के साथ, यूनिवर्स की पॉजिटिव energies के साथ, स्पिरिचुअल मास्टर्स के साथ, एंजल्स के साथ, गॉड के साथ, ईश्वर, अल्लाह, भगवान, आप जो भी फॉर्म में जिसको भी पूछते हैं उसके साथ आपको हमेशा कनेक्टेड रहना है, क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल चीज है। यही चीज, यही कनेक्शन और यही फेथ, यही प्रैक्टिस आपकी आपको हर चीज से बचाएगी। तो हमेशा याद रखना कि अगर आपको डेविल से बचना है, आपको नेगेटिव एनर्जी से बचना है, आपको किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी से बचना है, तो आपको अपने आप को पॉजिटिव चीजों के साथ कनेक्ट करना है और उसके ऊपर पूरा फेथ रखना है। और जो भी आप प्रैक्टिस करते हो, चाहे आप एक हनुमान चालीसा पढ़ रहे हो या फिर आप, अ, अ, प्रेयर ऑफर कर रहे हो गॉड को, या जो भी आपकी रिलीजन में प्रैक्टिस है, या आप स्पिरिचुअलिटी, अ, को, अ, स्पिरिचुअलिटी में हो और वहां पे कोई मेडिटेशन प्रैक्टिस कर रहे हो, आपने किसी गुरु से कुछ सीखा है या आपने अपने धर्म से सीखा है, जो भी आपकी प्रैक्टिस है वो प्रैक्टिस आपको रखनी है, आपको उस पे फेथ रखना है, आपको जुड़ाव रखना है और याद रखना है जब तक आप उनसे जुड़े हैं आपको कोई भी चीज डिस्ट्रॉय नहीं कर सकती। और इसका ये एक और भी मतलब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब आप पॉजिटिव चीज से जुड़े हो तो नेगेटिव चीज आपको इम्पैक्ट नहीं करती। तो इसका ये भी एक मतलब है कि हमेशा हमें जो है पॉजिटिव चीजों के साथ ही जुड़ना चाहिए। तो जब आप किसी ग्रुप में हैं, है ना, आप अब जैसे पीयर प्रेशर होता है, लोग बोलते हैं अरे यार तू दारू नहीं पीता, तू सिगरेट नहीं पीता, है ना, तुम ये नहीं खाते, तुम ये नहीं करते। तो ऐसा नहीं कि हम किसी की बात में आ जाए, किसी के इन्फ्लुएंस में आ जाए। याद रखना आपके आजू बाजू बहुत सारे नेगेटिव चीजें चल रही है, बहुत सारे लोग नेगेटिव प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों के लाइफ में या लाइफस्टाइल में नेगेटिव हैबिट्स है, नेगेटिव एडिक्शंस है। आपको अपना दिमाग यूज करना है कि आपको कौन सी चीज करनी है, किसके साथ आपको जुड़ाव रखना है ना। आप दो एक टाइम पे दोनों चीज से जुड़ाव नहीं रख सकते। या तो आप डिविनिटी के पाथ पे चले या फिर आप अपने प्लेजर के पाथ पे चले, ऐसा पाथ जहां पे पहले प्लेजर है बाद में पेन है, या फिर जिसमें कोई ना पीस ऑफ माइंड है, ना कोई हैप्पीनेस है, ना कोई सक्सेस है। सक्सेस होल एंड कंप्लीट होती है। सक्सेस ऐसा नहीं कि पैसा बाकी कुछ नहीं है तो वो सक्सेस है। सक्सेस का मतलब ये भी नहीं कि नाम है, बहुत फेम है, लेकिन जिंदगी अंदर से खोखली है। तो सक्सेस मतलब होल एंड कंप्लीट, जहाँ पे रिलेशनशिप्स अच्छे हैं, जहाँ पे पैसा है, जहाँ पे नाम है, जहाँ पे सेहत है, जहाँ पे मन की सुख और शांति है, है ना, ये बहुत मैटर करता है। नींद आ रही है आराम से। तो आजू बाजू बहुत सारी चीजें होती रहेंगी आपके पास, लोग बहुत सारे वे में आपको इन्फ्लुएंस करेंगे, मैनिपुलेट करेंगे, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि मुझे डिविनिटी के साथ जुड़े रहना है। मु-, मेरी जो भी प्रैक्टिसेस है, मेरी जो भी हैबिट्स है, मेरे जो लाइफस्टाइल में या रूटीन में मैं जो भी करता हूँ या करती हूँ, वो सब डिविनिटी के साथ मुझे और ज-, जुड़ने के लिए मदद करे और मेरा कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करे। यही मेरा फोकस होना चाहिए, because whenever I am with the divine, no devil can touch me. So do not allow the devils to touch you, and that is how uh, you will be able to live a whole and complete successful life. And if you want to stay connected with the divine, you will have to choose divinity over any devil thing that is in and around you. तो आपके पास हमेशा चॉइस है और आपका ये आपके ऊपर मैटर, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चूज करते हो, है ना। तो पहली चीज तो मैं हमेशा बोलूंगी कि अगर आप पॉजिटिव चीजें चाहिए तो आपको जिंदगी में, तो आपको पॉजिटिव चीज से ही जुड़ना है। और दूसरा, जब आप जुड़ गए तो आपको पूरा ट्रस्ट रखना है, आपको पूरा फेथ रखना है। और फिर कोई भी प्रकार की नेगेटिव बिलीफ या नेगेटिव थॉट या इसकी नजर लग गई, इसने मेरे साथ ऐसा किया, इसके बोलने से मेरा काम बिगड़ गया, ये जब ये मेरे पे ब्लैक मैजिक करता है, इसके आने पे मेरी जिंदगी खराब हो जाती है, इन सबको छोड़ दो। उससे अच्छा आप ये सोचो कि मेरा भगवान, मेरे ईश्वर, मेरा अल्लाह, मेरे आ, मेरी प्रैक्टिसेस, मेरे एंजल्स, मेरे स्पिरिचुअल मास्टर्स, मेरे गुरु, इन सब चीज से बहुत बड़े हैं। और क्योंकि मैं उनके साथ जुड़ी हूँ, मैं उनके साथ जुड़ा हूँ, मैं जो हूँ हमेशा प्रोटेक्टेड हूँ। तो ये एक आपकी स्ट्रॉन्ग बिलीफ भी आपको बहुत ज्यादा एक स्ट्रॉन्ग प्रोटेक्शन दे देगी किसी भी डिविनिटी के अगेंस्ट। तो ये एक चीज आपको हमेशा करना है, सुबह उठते ही ये दिमाग में लाना है, when I am with the divine, no devil can touch me. No devil has the power to touch me, even in his thoughts, है ना, even in her thoughts, they cannot touch me. So I have to be positive. ये आपके ऑफिस पॉलिटिक्स में भी बहुत काम आएगा। बहुत लोग बोलते हैं ऑफिस में बहुत पॉलिटिक्स है, लोग मेरे पीछे प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहे हैं, मैं बेचारा क्या करूं। अरे याद रखो, आप डिविनिटी के साथ जुड़े हो, डिविनिटी बहुत पावरफुल है। तो आप ये रखना कि भले ऑफिस में सारे लोग मेरे से अगेंस्ट है, भले सोसाइटी में मेरे अगेंस्ट है, भले लोग बुरी चीजें कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं, प्लॉटिंग कर रहे हैं, गेम्स खेल रहे हैं, लेकिन अगर मैं सही हूँ, मैं डिविनिटी के साथ कनेक्टेड हूँ, तो मुझे डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये ना हो कि आप डेविल की टीम में है और फिर डिवाइन चीजें एक्सपेक्ट कर रहे हैं, है ना। तो डिविनिटी के साथ आपको जुड़ना है, आपको आपकी अलाइनमेंट करनी है, आपको आप, आपके ऊपर काम करना है, पॉजिटिव चीजों के साथ जुड़ना है। और जब आपको लगता है कि आप बहुत ही नेक बंदे हैं, सही काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, ईमानदारी से अपना काम कर रहे हैं, आप अपने डिवाइन से जुड़े हुए हैं और आप सही पाथ पे हैं, तो आपको किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है। चाहे वो ऑफिस में पॉलिटिक्स हो, चाहे घर में आपके कोई फैमिली मेंबर्स हो, चाहे आपके रिलेटिव्स हो, आपके कोई फ्रेंड्स हो, या फिर आपके कोई अक्वेंटेंसेस हो, या आपके सोसाइटी में आपके कोई भी ग्रुप में कोई ऐसा हो जो आपका कुछ भी बिगाड़ना चाहता है, बिलीव मी वो कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि आप जो है पावर के साथ कनेक्टेड हैं। तो अपना जुड़ाव डिविनिटी के साथ रखें एंड हमेशा ये याद रखें that when I am with the divine, no devil can touch me.
I hope this message gives you a lot of hope, love and light. If you like this video message, do share with everyone. Do like and comment and let me know how are you finding all these divine messages videos. These are specially for you to bring a lot of positivity and hope in your life. I hope I can do this and I'm, I hope I'm able to do this. So, um, uh, thank you so much for watching to me. If you have not yet subscribe to my YouTube channel, do that. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। मैं और ऐसे divine messages के साथ आती रहूंगी। मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं आपको कैसा लग रहा है। Lots of love and blessings. Bye bye. Take care. Stay in love. Be in self-love and spread that love to everyone.